राधे राधे, जय माता की भक्तों, आप सभी का स्वागत करती हूँ Spiritual gyan sadhana में। और आप सभी से अनुरोध करती हूँ कि Spiritual gyan sadhana को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आपको नई नई वीडियोस का नोटिफिकेशन मिलता रहे। भाद्रपद के कृष्ण पक्ष की चतुर्थी तिथि को bahula chauth के नाम से जाना जाता है। वर्ष दो हज़ार चौबीस में बृहस्पतिवार के दिन और तारीख रहेगी बाईस अगस्त। बाईस अगस्त दिन बृहस्पतिवार को bahula chauth का व्रत किया जाएगा और यह व्रत भगवान श्री गणेश और भगवान कृष्ण और गाय माता बछड़े की पूजा के साथ पूर्ण किया जाता है। जय माता की, राधे राधे, हर हर महादेव। कैसे हैं आप सभी सभी लोग? आशा करते हैं सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। बताने के लिए कमेंट में जय माता की, राधे राधे अवश्य ही लिखिएगा। मान्यताओं के अनुसार बहुला चतुर्थी का व्रत रखने वाली महिलाओं की संतान के ऊपर आने वाले कष्ट मिट जाते हैं। भगवान श्री गणेश को चतुर्थी तिथि का स्वामी कहा गया है। भाद्रपद चतुर्थी को पुत्रवती स्त्रियां अपने संतान की रक्षा के लिए व्रत रखती हैं। इस दिन चंद्रमा के उदय होने तक बहुला चतुर्थी का व्रत करने का बहुत अधिक महत्व है। वस्तुतः इस व्रत में गौ तथा शेर की मिट्टी की प्रतिमा बनाकर पूजा करने का विधान प्रचलित है। इस व्रत को गौ पूजा व्रत भी कहा जाता है। आज की वीडियो में हम आप सभी को bahula chauth व्रत की बहुत ही सुंदर कथा सुनाएंगे। बहुत ही सुंदर कथा है, कथा को अवश्य ही सुनिएगा। यदि आप व्रत करते हैं तब तो अति आवश्यक है आपके लिए कथा, और यदि आप व्रत नहीं करते हैं तो भी आप यदि कथा सुनते हैं तो आपको अनन्य पुण्य फल की प्राप्ति होती है। पूर्ण भाव और श्रद्धा के साथ कथा सुनिएगा, भगवान का ध्यान करते हुए। तो कथा प्रारंभ करने से पहले आप सभी से एक बार निवेदन करते हैं कि यदि चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आपको महत्वपूर्ण वीडियोस का नोटिफिकेशन समय पर मिलता रहे। तो भक्तों चलिए प्रारंभ करते हैं bahula chauth व्रत की कथा। बोलिए गणेश भगवान की जय, गौरी शंकर भगवान की जय, लक्ष्मी नारायण भगवान की जय, गौ माता की जय, किशन कन्हैया की जय। बहुला चतुर्थी व्रत से संबंधित एक बहुत ही रोचक कथा प्रचलित है। जब भगवान विष्णु का कृष्ण रूप में अवतार हुआ तब इनकी लीला में शामिल होने के लिए देवी देवताओं ने भी गोप गोपियों का अवतार लिया। कामधेनु नाम की गाय के मन में भी कृष्ण भगवान की सेवा का विचार आया और अपने अंश से बहुला नाम की गाय बनाकर नंद बाबा की गौशाला में आ गईं।
भगवान श्री कृष्ण का बहुला गाय से बड़ा स्नेह था। एक बार श्री कृष्ण के मन में बहुला की परीक्षा लेने का विचार आया। जब बहुला वन में चर रही थी तभी भगवान श्री कृष्ण सिंह रूप में प्रकट हो गए। मृत्यु बनकर सामने खड़े सिंह को देखकर बहुला भयभीत हो गईं, लेकिन हिम्मत करके सिंह से बोली, हे वनराज, मेरा बछड़ा भूखा है, बछड़े को दूध पिलाकर मैं आपका आहार बनने वापस आ जाऊंगी। सिंह ने कहा कि सामने आए आहार को कैसे जाने दूं, तुम वापस नहीं आई तो मैं तो भूखा ही रह जाऊंगा। बहुला ने सत्य और धर्म की शपथ लेकर कहा कि मैं अवश्य आऊंगी। बहुला की शपथ से प्रभावित होकर सिंह बने श्री कृष्ण ने बहुला को जाने दिया। बहुला अपने बछड़े को दूध पिलाकर वापस वन में आ गई। बहुला की सत्य निष्ठा देखकर भगवान श्री कृष्ण अत्यंत प्रसन्न हुए और अपने वास्तविक स्वरूप में आकर कहा कि हे बहुला, तुम परीक्षा में सफल हुई। अब से भाद्रपद चतुर्थी के दिन गौ माता के रूप में तुम्हारी पूजा होगी। तुम्हारी पूजा करने वाले को धन और संतान का सुख मिलेगा। तो बहुत ही छोटी सी ये बहुत सुंदर कथा थी भगवान श्री कृष्ण और बहुला की, इसीलिए इस व्रत का नाम bahula chauth कहा जाता है। अब हम गणेश जी की एक सुंदर सी कथा सुनते हैं। शिव पुराण के अनुसार भगवान गणेश जी के जन्म लेने की कथा का वर्णन प्राप्त होता है, जिसके अनुसार देवी माँ पार्वती जब स्नान करने से पूर्व अपने मैल से एक बालक का निर्माण करती हैं, उसे अपना द्वारपाल बनाती हैं। वह उनसे कहती हैं, हे पुत्र, तुम द्वार पर पहरा दो, मैं भीतर जाकर स्नान कर रही हूँ, अतः जब तक मैं स्नान न कर लूँ तब तक तुम किसी भी पुरुष को भीतर आने मत देना। जब भगवान शिव आए तो गणेश जी ने उन्हें द्वार पर रोक लिया और उन्हें भीतर नहीं जाने दिया। उससे शिव जी बहुत क्रोधित हुए और बालक गणेश का सिर धड़ से अलग कर दिया। अपने पुत्र का सिर धड़ से अलग देख माता पार्वती अत्यंत दुखी और क्रोधित हो उठी। अतः उनके दुख को दूर करने के लिए भगवान शिव के निर्देश अनुसार उनके गण उत्तर दिशा में सबसे पहले मिले जीव हाथी का सिर काटकर ले आते हैं और शिव भगवान ने गज के उस मस्तक को बालक के धड़ पर रखकर उसे पुनर्जीवित कर दिया। पार्वती माँ हर्ष से प्रफुल्लित होकर पुत्र गणेश को हृदय से लगा लेती हैं तथा उन्हें सभी देवताओं में अग्रणी होने का आशीर्वाद देती हैं। ब्रह्मा, विष्णु, महेश ने उस बालक को सर्वाध्यक्ष घोषित करके अग्रपूज्य होने का वरदान दिया। चतुर्थी को व्रत करने वाले के सभी विघ्न दूर हो जाते हैं, सिद्धियां प्राप्त होती हैं।
इस प्रकार से ये कथा यहीं पर समाप्त होती है। तो बहुत ही सुंदर तरीके से, बहुत ही सुंदर विधि के साथ bahula chauth का व्रत और कथा सुनिएगा, व्रत कीजिएगा, पूजा पाठ कीजिएगा। और गाय माता की पूजा बहुत ही आवश्यक है। इस दिन गाय माता की पूजा अर्चना करनी चाहिए। और यदि आपके आसपास कहीं गौशाला है तो गौशाला में जाकर गाय माता का पूजन कीजिए, उनको तिलक लगाइए और उन्हें कुछ ना कुछ अवश्य खिलाइए, जैसे गुड़ है, हरा चारा है, उनकी आरती उतारिए और गौशाला में एक दीप प्रज्वलित करके अवश्य ही रखिए। तो बहुत अच्छे तरीके से आप अपना व्रत करें और भगवान की कृपा से निसंतान लोगों को संतान की प्राप्ति होती है और जिन लोगों के संतान हैं उनके संतान की रक्षा के लिए वो यह व्रत करते हैं, पूजा करते हैं और संतान की कामयाबी के लिए भी यह व्रत किया जाता है। तो वीडियो आपको थोड़ा भी अच्छा लगे तो लाइक कीजिएगा और ऐसे ही अच्छी अच्छी कहानियाँ सुनने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो आज की वीडियो का यहीं पर समापन करते हैं। मिलते हैं आपसे नई जानकारी में नई वीडियो के साथ। तब तक सभी लोग खूब खुश रहिए, प्रसन्न रहिए, स्वस्थ रहिए और जय माता की राधे राधे कमेंट में लिखना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। जय माता की, राधे राधे।